नमस्कार वंश जी।
नमस्कार।
तो हमने देखा है कि जैसे स्कूल में बच्चे होते हैं, काफ़ी बच्चे पढ़ाई लिखाई में बहुत रुचि लेते हैं और काफ़ी बच्चे होते हैं जो खेल कूद में बहुत रुचि रखते हैं, वो स्पोर्ट्स में काफ़ी इंटरेस्ट लेते हैं और वो फिजिकली बहुत स्ट्रांग होते हैं। तो क्या ऐसे बच्चों की कुंडली देखकर ये बताया जा सकता है कि क्या बच्चे स्पोर्ट्स में अच्छे होंगे या उनकी शारीरिक बनावट स्ट्रांग होगी?
देखिए, ये जो बच्चों का खेलना है, कूदना, खेल कूद में रुचि, फिजिकली स्ट्रांग होना, ये सब जो है हम कुंडली में मंगल देवता के प्रभाव से देख सकते हैं। मंगल देवता का प्रभाव समझने से पहले हम अच्छे से समझते हैं कि मंगल क्या है। मंगल एक लाल रंग का ग्रह है, इसे हम इंग्लिश में Mars भी कहते हैं। मंगल एक शुष्क ग्रह है, एक ड्राई प्लैनेट है। मंगल एक मेल प्लैनेट है। हिंदू धर्म के देवता हनुमान जी मंगल देवता को दर्शाते हैं। हनुमान जी राम जी के बहुत बड़े भक्त थे। वे उनकी सेना में एक सेनापति थे। हनुमान जी बहुत ही बलशाली थे, बहुत स्वस्थ थे, ताकतवर थे, बहुत मस्कुलर थे। इसी प्रकार से हम देखते हैं कि पहले घर में अगर मंगल देवता का जो प्रभाव है वह अच्छा होगा तो जो जातक है वह बहुत बलशाली होगा, बहुत स्वस्थ होगा, मस्कुलर होगा, फुर्तीला होगा, उसको खेल कूद में बहुत रुचि होगी, उसकी पतली कमर होगी, उसमें बहुत ऊर्जा होगी, वे गोरे रंग का होगा। अब हम दूसरे घर में देखते हैं तो जो दूसरा घर है वह हमारी वाणी को, हमारी स्पीच को दर्शाते हैं। इस घर में अगर मंगल देवता का जो प्रभाव है वह अच्छा होगा तो जो जातक है वह उसमें तर्क वितर्क की बहुत क्षमता होगी, वे बहुत लॉजिकल बात करेगा। पर अगर मंगल देवता का जो प्रभाव है वह बुरा होगा तो आदमी की उग्रवाणी होगी, वे लोगों के साथ बहस करेगा। इसी प्रकार हम तीसरे घर में मंगल देवता का जो प्रभाव है देखते हैं। जो तीसरा घर है वे हमारे भाई को दर्शाता है। अगर इस घर में मंगल देवता का प्रभाव अच्छा होगा तो जातक के छोटे भाई होंगे, दोनों बहुत पराक्रमी होंगे, भाइयों के बीच में बहुत प्रेम होगा, बहुत प्यार होगा। पर अगर मंगल देवता का प्रभाव बुरा होगा तो जो या तो जातक का भाई नहीं होगा या भाइयों के बीच में उतना प्रेम नहीं होगा, उतना प्यार नहीं होगा, लड़ाइयाँ होंगी। तो इसी प्रकार से हम कुंडली के जो बारह घर है उनमें मंगल देवता का प्रभाव देख सकते हैं। मंगल देवता के और अच्छे प्रभाव के लिए हमें जब हनुमान चालीसा करनी चाहिए, हमें हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। पूर्व की तरफ मुंह रख के हमें हनुमान चालीसा करनी चाहिए और लाल रंग के आसन पे कोशिश करनी चाहिए कि हम लाल रंग के आसन पे करें। धन्यवाद।